पाड़क शेत्रों में बरसाठ से उफान पर यम्रा नदी बाड के खत्रे से बड़े किसानों की चिंता अटनिक नबेराज से होकर निकल रहे पाने के बाद यम्रा नदी का जलस्तर दो लाग एकिस हाजार क्यूसिक पर पहुँच गया ए जलस्तर बढ़ने के बाद जहां परसासन ने अलट जारी कर दिया है वहीं यम्रानदी के साथ लगते किसानों की चिंताएं भी बढ़ गई है किसान बड़े जलस्तर को देखने के लिए यम्रानदी के किनारों पर पहुँच गई है इस वर्स यह पहली बार हो रहा है कि यम्रानदी का जलस्तर इतना बड़ा है जिस कांड यम्रानदी का पार खेतों में कहीं कहीं यम्रानदी का पाने भी खेतों में घुसना सुरू हो गया है जिससे किसानों की चिंता बढ़ गई है माई शेतरवासी एडवोकेट वर्याम सिंग ने बताया कि अवैद खनन के कारण इस बार क्रिशी भूमी वै अबादिक शेतर में नुकसान का अनुमान है जमना के उस पार भी है और हमारे किसान उस तरफ क्रिशी करने जाते हैं लेकिन आज इस तरह से अचानक एकदम पानी की बढ़ोत्री हुई है किसान उस तरफ जाने में समर्थ हैं और दूसरी तरफ उस तरफ जो बेदभी से जमना नदी के अंदर हुई खननन के कारण भूमी के सो रहा है, 40-45-फूट घैरी खुदाई यह गैर कनोनी तरीके से की जारी है उस पर समय रहते प्रसासन के द्वारा अंकुस नहीं लगाया गया जिसका खामिया जा अब हमारे क्षेत्र को और हमारे किसानों को भूगतना बढ़ेगा बताया जा रहा है कि यम्रादी के नगली गाड के समीप यूपी की साइड में खेतों में कटाव हो रहा है जिससे किसानों की भूमी यम्रादी में समा रही है वहीं यूपी साइड ही किसानों के खेतों में यम्रादी के पानी खेतों में घुसना सुरू हो गया है हाला कि इस पार अभी पानी ने खेतों की और रूख नहीं किया है लेकिन यम्नादी पार खेतों में पानी जाने से किसानों की चिंताई अवस्या बढ़ गई है किसानों को डर है कि अगर जलसर और अधिक बढ़ा तो खेतों में खड़ी फसल खराब हो जाएगी जिससे उन्ह उठाना पड़ सकता है जिसको लेकर किसान जमन नदी की स्थिती पर नजर बनाए हुए हैं मंधल के गाव कुर्द्बन में विरुवार को गुरुगोरुकणात की मुर्ति की स्थापना की गई मूर्ति स्थापना से पुरू ग्रामिडों ने हवन्यक का योजन कर शेत्र की सुख समरिद्धी की कामना की। कार्यग्रम में हिमाचल परदेश में सिवल मेजिस्टेट जीतेंदर सैनी ने बतोर मुक्यतिती सिर्कत की और माथा टेकर पूजा अर्चना की। इस अफसर पर विसाल बंडरे का भी योजन किया गया जिसमें शेत्र की स्नेकडों लोगों ने परसाथ ग्रेंड किया। रादोर वैस पास की खबरों के लिए जुडे रेंड अव देश टाइम के साथ नमस्कार।